भगवद गीता अध्याय अठारह की महिमा। तो आप जानते हैं कि सारी महिमा को देव भोलेनाथ ने देवी पार्वती को कहा है। तो पार्वती ने कहा, हे प्रिय पतिदेव, आपने मुझे श्रीमद् भगवद गीता के सत्रहवें अध्याय की महिमा बताई है, अब कृपया भगवद गीता के अठारहवें अध्याय की महिमा का वर्णन मुझसे करें। तो भगवान शिव ने कहा, हे हिमालय, पार्वती की पुत्री, कृपया श्रीमद् भगवद गीता के अठारहवें अध्याय की महिमा सुने, जो वेदों से भी श्रेष्ठ है और असीमित आनंद देने वाली है। जब यह व्यक्ति के कान में प्रवेश करती तो यह सभी भौतिक इच्छाओं को नष्ट कर देती है और शुद्ध भक्त के लिए यह दिव्य अमृत है। वेरी इंपॉर्टेंट, अगर हम शुद्ध भक्ति करना चाहते हैं भगवान की तो यह बहुत महत्वपूर्ण है। ठीक है, यह भगवान विष्णु का जीवन है और यह भगवान इंद्र और देवताओं के साथ साथ सनक और सनंद के नेतृत्व वाले महान योगियों के लिए एक अमृत है। जो इसका पाठ करता है वह यमराज के दूतों को बहुत दूर भेज देता है। कोई और पाठ नहीं है जो इतनी जल्दी सभी पापों को नष्ट कर सकता है इस संसार में, और दूसरा कोई पाठ नहीं है जो इतनी जल्दी सभी पापों को नष्ट कर सकता है और इस दुनिया के तीन प्रकार के दुखों से मुक्त कर सकता है। तो वो कौन से दुख हैं तीन प्रकार के, आप लोग जानते हैं कौन से कौन से, बताइए, पता है आपको?
आदि दैविक, आदि भौतिक,
एंड वन मोर, बताइए बताइए, व्हाट?
आदि आध्यात्मिक, आदि दैविक, आदि भौतिक।
आदि दैहिक, दैहिक भी है ना एक, ओके ठीक है। तो त्रिताप, जिसको जनरली त्रिताप के नाम से बहुत फेमस है, उसको ये क्या करता है, नष्ट कर देता है। ठीक है, तो उसी के विषय में बता रहे हैं कि ये त्रिताप को नष्ट कर सकता है। अब बड़ी श्रद्धा से सुनो, मेरु पर्वत के सबसे ऊपरी चोटी अमरावती, सबसे बड़ी चोटी क्या है? अमरावती है, जिसे विश्वकर्मा ने बनवाया था। उसे स्वर्ग के राज्यों में भगवान इंद्र के साथ उनकी पत्नी शची को भी देवताओं द्वारा सेवा दी जाती है। एक दिन जब भगवान इंद्र शांति से बैठे थे तो उन्होंने देखा कि एक बहुत सुंदर व्यक्ति वहां पर पहुंचा था जिसे भगवान के सेवक सेवा दे रहे थे। बहुत महत्वपूर्ण है, आप देखिएगा लॉजिक बहुत महत्वपूर्ण है। क्या कह रहे हैं, एक दिन वह इंद्र अपनी सेवा ले रहे थे, may be you know something, कुछ भी जो भी कराते हैं इंद्र, कुछ जो कुछ करा रहे थे वो कर रहे थे। तो उसी समय वहां पर एक दिव्य व्यक्ति पहुंचा, एक सुंदर व्यक्ति पहुंचा जिसे भगवान के सेवक सेवा दे रहे थे, भगवान विष्णु के सेवक सेवा दे रहे थे। जब भगवान इंद्र ने उस सुंदर युवा व्यक्ति को देखा तो वह तुरंत, अब देखिए नेक्स्ट रिएक्शन क्या हुआ, जैसे उनको देखा तो वह अपने सिंहासन से जमीन पर गिर गया। उस समय जो लोग इंद्र की पूजा कर रहे थे उन्होंने उस मुकुट को उठा लिया जिसे उन्होंने पहना हुआ था और उस नए सुंदर व्यक्ति के सिर पर रख दिया।
कुछ लोग स्वर्ग जाने के बड़े इच्छुक होते हैं, कभी भी चेंज कर दिया जा सकता है, आपको ध्यान रखिएगा, any time. So why you are not Indra, आप इंद्र ही क्यों ना हो, आपको बदल बदल दिया जा सकता है। महान ऋषियों ने वहां आकर अपना आशीर्वाद दिया और वैदिक मंत्रों को जाप किया और गंधर्वों और अप्सराओं ने खुशी से नाचना और गाना शुरू कर दिया। इस तरह नए इंद्र जिन्होंने सामान्य रूप से 100 अश्वमेध यज्ञ नहीं की। अब देखिए यहाँ पॉइंट आप नोट करिए, ये तो ठीक था, इतना तो आप समझ गए कि भाई इंद्र का पोस्ट कभी भी चेंज हो सकता है, मतलब स्वर्ग में कोई भी चीज का पोस्ट कभी भी बदला जा सकता है, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अब अभी अब यहाँ पे क्या बोल रहे हैं इसको देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये नोट करिए। अब जानते हैं कि इंद्र का पॉइंट, इंद्र के पोस्ट लेने के लिए क्या जरूरी है? सौ अश्वमेध यज्ञ, राइट ना? मैं झूठ बोल रहा हूं क्या? बताइए। इंद्र के इंद्र के पोस्ट के लिए सौ अश्वमेध यज्ञ करना पड़ेगा।
नहीं।
आपको अगर इंद्र बनना है तो आप सौ अश्वमेध यज्ञ कर लें, आप इंद्र बन जाएंगे, इसमें कोई शक नहीं है। कोई भी व्यक्ति इंद्र बन सकता है अगर वह सौ अश्वमेध यज्ञ कर लेता है तो। अगर आप नहीं किए हैं तो नहीं बन सकते हैं, ये भी बहुत सिंपल सी बात है। तो अब पॉइंट क्या है वो नोट करिए। इस तरह आ, मंत्रों का जाप किया और गंधर्वों और अप्सराओं ने खुशी से नाचना और गाना शुरू कर दिया। इस तरह नए इंद्र जिन्होंने सामान्य रूप से 100 अश्वमेध यज्ञ नहीं किए थे, वो मतलब यज्ञ नहीं किया था, पहला क्वालिफिकेशन जो है इंद्र बनने का उसने, उसने छोड़ दिया। उसने स्वर्ग के देवताओं के सेवा स्वीकार करना प्रारंभ कर दिया और बिना एक सौ अश्वमेध किए हुए उसे स्वर्ग के देवता सेवा स्वीकार कर दिए। जब पहले इंद्र ने यह देखा तो वह बहुत हैरान हो गए। वह अपने मन में सोचने लगा, इस व्यक्ति ने कभी कुओं का निर्माण नहीं कराया, नो ड्रिंकिंग वाटर प्रोवाइडेड, और ना ही कुंड खोदे हैं, किसी प्रकार का कुंड का भी निर्माण नहीं किया, और ना ही दूसरों के कल्याण के लिए पेड़ लगाए कि ऑक्सीजन बढ़े। और जब सूखा पड़ा तो उन्होंने दान में अनाज भी नहीं दिया, कोई डोनेशन भी नहीं दिया। उन्होंने कभी भी पवित्र स्थानों पर कोई यज्ञ यज्ञ महान दान नहीं किया, तो मेरा स्थान कैसे प्राप्त कर लिया? पूर्व इंद्र अपने मन में बहुत परेशानी महसूस कर रहा था। भगवान विष्णु से प्रार्थना करने लगा और क्षीर सागर के तट पे गया और वह भगवान के विष्णु से प्रार्थना करने लगा। जब वह भगवान विष्णु के दर्शन प्राप्त करने में सफल रहे तो उन्होंने उनसे पूछा, मेरे प्यारे भगवान, ये सब बड़ा अच्छा होता है, मेरे प्यारे भगवान, है ना, मेरे प्यारे, माय लवेबल, ये बड़ा अच्छा है, है ना।
तो भगवान को इस प्रकार से सूचित करना कि मेरे प्यारे, तो भगवान को बड़ा अच्छा लगता है ना, बहुत अच्छा लगता है कि भाई कोई मुझे इस प्रकार से प्यारा कहे, ये सब चीज़ें भगवान को बहुत अच्छी लगती है। तो आपको भी इस प्रकार से भगवान को संबोधन संबोधन करना चाहिए, मेरे प्यारे भगवान, मेरे प्यारे कृष्ण बलराम, है ना। मैं वृंदावन आया था, फिर आ गया हूँ रिटर्न, लेकिन मुझे फिर से आप बुला लेना क्योंकि आपके बिना मन नहीं लग रहा है, तो आप बुला सकते हैं मुझे रिटर्न। मेरे प्यारे भगवान। वो पुराना इंद्र भगवान से प्रार्थना कर रहा है। क्षमा चाहूंगा, थोड़ी तबीयत बहुत खराब है, फिर भी हमने सोचा कि नहीं, class we should continue, class लेंगे तो तबीयत ठीक हो जाएगी। <clears throat> तो उन्होंने उनसे पूछा, मेरे प्यारे भगवान, अतीत में मैंने कई यज्ञ और अन्य पवित्र कार्य किए हैं। अब अपने विषय में बता रहा है पहले, बाद में उसके विषय में पूछेगा। अतीत मतलब पूर्व में मैंने बहुत सारे पवित्र कार्य किए हैं जिसके लिए मुझे स्वर्ग के राजा के रूप में स्थापित किया गया था, लेकिन इस समय एक और व्यक्ति वहां आया है और स्वर्ग के राजा के रूप में उसने मेरी जगह ले ली है। इस व्यक्ति ने अपने जीवन में कभी कोई महान अद्भुत पवित्र कार्य नहीं किया। क्या बात कर रहे हैं, ना ही उसने कोई महान वैदिक यज्ञ किया हो, तो यह कैसे संभव है कि वह मेरा सिंहासन प्राप्त करने में कामयाब रहे? Can you see this? हाँ, जो भी मतलब जो चीजें नेसेसरी है इंद्र बनने के लिए वह इसने किया नहीं है, तो फिर यह मेरे स्थान को कैसे प्राप्त कर रहा है महाराज? उस समय भगवान विष्णु ने कहा, मेरे प्रिय इंद्र, उस महान आत्मा ने श्रीमद् भगवद गीता के अठारहवें अध्याय के पाठ प्रतिदिन किया। अपने जीवन के दौरान हर दिन उसने उन्होंने इस अध्याय से पांच श्लोक पढ़े। आप प्रभु जी वह पांच श्लोक बताइए ना। नहीं बताऊंगा। और उस गतिविधि के कारण उन्होंने सभी प्रकार के पवित्र कार्यों और यज्ञों के परिणाम प्राप्त किए और स्वर्ग के राजा के रूप में कई वर्षों तक आनंद लेने के बाद वे मेरे धाम को प्राप्त करेंगे। Can you imagine this? मतलब भगवत गीता पढ़ा तो उसे केवल स्वर्ग का राज्य नहीं मिला, बल्कि वह भगवान के धाम को भी प्राप्त होगा। लेकिन उसके मन में इच्छा आ गई कि भाई चलो भगवान का धाम तो जा ही रहे हैं, तो थोड़ा स्वर्ग के सुख का भी आनंद लेते हुए चलेंगे, तो इसलिए उसको स्वर्ग का राजा बना दिया गया। आप समझ रहे? तत्काल, तत्काल समझते हैं मतलब टेम्पररी रूप से, अभी तुरंत इसको लागू करो। आप लोग आवाज आ रही है ना कि क्या मेरी आवाज डिस्टर्ब है क्या?
आ रही है प्रभु जी।
क्लियर है, ओके। तो मतलब तत्काल प्रभाव से उसको इंद्र बना दिया गया, ठीक है। यदि आप श्रीमद् भगवद गीता के अठारहवें अध्याय का पाठ करते हैं तो आप भी मेरे दिव्य धाम प्राप्त कर सकते हैं। क्या आपको पांच श्लोक मिल गए? कौन बता सकता है वह पांच श्लोक कौन है?
बताइए बताइए, कौन है वह पांच श्लोक? मुझे तो मिल गए, भगवान ने उत्तर दे दिया, कौन बता सकता है?
दंडवत प्रणाम।
यस प्रभु, प्लीज।
एक श्लोक 66 हो सकता।
अच्छा, अरे वाह, क्या रिसर्च है। मीनकेतन प्रभु आंसर कर रहे हैं। ये नेक्स्ट नेक्स्ट नोट करते जाइए। छियासठ, दूसरा, कमन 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 कमन, किशन प्रभु
हाँ प्रभु जी, हरे कृष्ण।
कौन सा श्लोक है पांच? अंजलि माता जी, अरे बताइए बताइए पांच श्लोक। विजेता माता जी, कौन आंसर कर सकता है? Suryapati Prabhu, yes yes, tell me Vijeta Mata ji, you can unmute yourself.
Hare Krishna Prabhu ji, वो पंचश्लोक है श्रीमद् भग वो जो बता रहे हैं वही श्रीमद् भगवद गीता की।
कौन सा? श्रीमद् भगवद गीता के पांच, अठारहवें अध्याय के पांच।
No idea.
Okay, no idea. Suryapati Prabhu, 64 to 68, वाह।
Four sixty five.
थोड़ा फिर से पढ़ते हैं। पहले क्या बताया कि उसने पांच श्लोक का पाठ किया, लॉजिक पकड़िए, बहुत अच्छा है। पहले क्या बताया, पांच श्लोक का पाठ किया। अब दूसरे में क्या बोल रहे हैं भगवान, क्या बोल रहे हैं, उन्होंने पांच श्लोक का पाठ किया और मुझे प्राप्त कर दिया। यदि आप श्रीमद् भगवद गीता के अठारहवें अध्याय का पाठ करते हैं तो आप भी मेरे दिव्य धाम को प्राप्त कर सकते हैं। What is the logic behind this? बताइए, अब बताइए पांच श्लोक कौन सा है? किशन प्रभु बताइए बस।
प्रभु जी वो पाँच
यस यस, भारती माता जी इज राइट। कोई भी पांच श्लोक, दैट्स वेरी नाइस माता जी, गुड। कोई भी पांच श्लोक आप श्रीमद् भगवद गीता के अठारहवें अध्याय का पढ़ेंगे तो आप भगवत धाम वापस जा सकते हैं। कोई भी। Can you imagine this? अच्छा है ना, दिमाग नहीं लगाना चाहिए। हम लोग तो डेली अब अठारहवें अध्याय का ये करेंगे, पारायण करेंगे। भगवान विष्णु के वचनों को सुनने के बाद इंद्र ने एक ब्राह्मण का रूप धारण किया और गोदावरी नदी के तट पर गए, जहां उन्होंने काले ग्रानी सर को देखा जो बहुत पवित्र है। उस स्थान पर भगवान कालेश्वर निवास करते हैं। इस सर के पास गोदावरी नदी के तट पर एक बहुत ही शुद्ध ब्राह्मण बैठा था जो बहुत दयालु था और वैदिक साहित्य के सर्वोच्च लक्ष्य और रहस्य को समझ चुका था।
दैनिक वह उस स्थान पर बैठते और श्रीमद् भगवद गीता के अठारहवें अध्याय के श्लोक का पाठ करते। जब भगवान इंद्र ने उसे देखा तो वह बहुत खुश हुआ और वह तुरंत अपने चरण कमलों पर गिर गया, उनके चरण कमलों पर गिर गया और उसने श्रीमद् भगवद गीता के अठारहवें अध्याय को पढ़ाने का अनुरोध किया। इंद्रदेव ने तब श्रीमद् भगवद गीता के अठारहवें अध्याय के पाठ का अभ्यास किया था। उसके बाद वे विष्णु लोक के सर्वोच्च स्थान को प्राप्त करने में सफल रहे, क्योंकि उसने इंद्र के पुष्प को पहले ही भोग लिया था, देख लिया था कि इसमें भी कोई रस नहीं है, मैं बेकार में वहां फंसा हूं, बेकार फंसा हुआ हूं। अब वह लक्ष्य कर लिया केवल और केवल भगवत धाम। Are you getting me? जब उन्होंने उस स्थान को प्राप्त किया तो उन्होंने अनुभव किया कि राजा इंद्र के रूप में उन्होंने जो आनंद मिला था वह वैकुंठ के आनंद के साथ कुछ भी नहीं है। समझ रहे हैं मेरे प्रिय पार्वती? इस कारण महान ऋषिगण विशेष रूप से श्रीमद् भगवद गीता के अठारहवें अध्याय का पाठ करते हैं और ऐसा करने से भगवान विष्णु के चरण कमल की प्राप्ति। जो कोई भी इस गीता महात्म्य को सुनता है या उसका अध्ययन करता है वह बहुत जल्दी अपने सभी एकत्रित पापों को नष्ट कर देता है और वह व्यक्ति जो इस प्रवचन को बड़े विश्वास के साथ स्मरण करता है सभी प्रकार के पवित्र गतिविधियों और महान यज्ञों के फलों को प्राप्त करता है और सभी सांसारिक भोगों का आनंद लेने के बाद भगवान विष्णु के निवास को प्राप्त करता है। ठीक है, तो इसीलिए बहुत महत्वपूर्ण है ये अठारहवां अध्याय, जरूर पढ़िए। ठीक है, डोंट मिस द चांस, बहुत अच्छा है, सबको पढ़ना चाहिए।